Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक मजेदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार और हम सबकी चहेती Arzoo Kazmi जी, जो कि अपने मजेदार और चुलबुले अंदाज के लिए जानी जाती हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी जिसमें ये बात करेंगी हमारे प्यारे देश Bharat और प्रधानमंत्री मोदी पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
Donald Trump जो है जी वो बन चुके हैं प्रेसिडेंट और कहा ये जा रहा है कि उनकी बात जो है वो ही है पीएम मोदी से। जी हाँ, जो कि Bharat के प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, उनके साथ ही देखें मोदी जी क्या झप्पियां लगाया करते हैं ट्रंप के साथ। लेकिन खैर डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो है वो बहुत दोस्ती पहले भी रही है पीएम मोदी की और एक बार फिर यही देखने में आया कि जो सबसे पहली फोन कॉल प्रेसिडेंट बनने के बाद, इलेक्शन जीतने के बाद जो फोन कॉल जो अटेंड की गई है अमेरिकन प्रेसिडेंट की तरफ से, वो इंडियन प्राइम मिनिस्टर की है और उन्होंने उनको मुबारकबाद दिया और साथ साथ क्वाड में आने की दावत भी जो है वो दी जा चुकी है और 2025 में यानी कि नेक्स्ट ईयर Bharat के विजिट पर होंगे डोनाल्ड ट्रंप। जी हाँ, और साथ ये भी कहा जा रहा है कि ये उनका शायद पहला विजिट होगा किसी भी फॉरेन कंट्री में प्रेसिडेंट बनने के बाद और Bharat की तरफ से इनविटेशन जो है वो एक्सेप्ट किया जा चुका है और Bharat जाने की तैयारी वो कर रहे होंगे। वैसे पहले भी वो Bharat जा चुके हैं और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जब पिछली बार Bharat गए थे डोनाल्ड ट्रंप साहब, तो उस वक्त भी काफी हंगामा रहा था, बहुत तैयारियां की गई थी Bharat की तरफ से और बहुत कुछ सुनने को भी मिला था और कई तरह की खैर एलिगेशंस जो लगाई करती हैं वो भी लगी थी। लेकिन इस वक्त सबकी नजरें ये है कि जी अब pakistan का क्या होगा, pakistan के बारे में क्या पॉलिसीज रहेंगी अमेरिका की, जो कि यकीनन अगर हम टेररिज्म को देखें तो कहा तो ये जा रहा है कि जी ऑपरेशंस जारी हैं। जी हाँ, और बार बार केपीके और या अफगान बॉर्डर की तरफ कह लीजिए कि बार बार pakistan ये बताता है कि जी हम ऑपरेशंस कर रहे हैं टेररिस्ट को। ताल्लुक कैसा रहेगा गल्फ कंट्री से? उनका ताल्लुक आप जानते ही हैं कि हमेशा से अच्छा रहा है और इस तरीके से अच्छा रहा है कि चाहे वो सऊदी अरब हो या कोई भी दूसरी गल्फ कंट्री हो, वो अमेरिका के कहने से ही अपने फैसले करती है और जब अमेरिका उन्हें कह देता है कि जी pakistan को पैसे दे दो तो वो pakistan को पैसे दे देते हैं, यानी कि डॉलर्स में पेमेंट हो जाती है। और अगर अमेरिका रोक देता है तो फिर सऊदी अरब हो या कोई भी गल्फ कंट्री हो, कोई भी pakistan को फंड देने के लिए तैयार नहीं होता और वो वैसे ही कोई ना कोई बहाना करके और निकल जाते हैं। आ, साथ साथ जी पीएम मोदी ने जो अपनी ट्वीट लगाई है, जो मुबारकबाद दी है, उसमें उन्होंने जिस तरह से लिखा है कॉन्ग्रेचुलेशन my friend करके, तो लोगों का ये भी कहना है कि जी उन्होंने तो बहुत बेतकल्लुफी के साथ मुबारकबाद दी है, जबकि pakistan के पीएम ने जो मुबारकबाद दी है वो जरा थोड़ा सा कहिए कि जैसे बात की है कि बस मुबारकबाद दी है, कॉन्ग्रेचुलेशन प्रेसिडेंट करके, तो डेफिनेटली फ़र्क तो है। उनके पास, Bharat के पास पैसा है तो वो अपने ही जैसे किसी दूसरी कंट्री को या सुपर पावर को फ्रेंड कह सकते हैं। लेकिन अगर pakistan की तरफ देखें तो हम उन्हें फ्रेंड नहीं कह सकते। पहली बात तो ये कि हम ये नहीं कह सकते कि इस्लामिक कंट्री है तो इस वजह से वो इस्लामिक ब्रदर हमारे बन गए या हमारे फ्रेंड बन गए, वो भी हम नहीं कह सकते। पैसा हम लेते रहते हैं, अभी भी आईएमएफ से हमने लोन मांगा है, बड़ी मुश्किलों से उन्होंने हमें जो है एक बिलियन दिए, अभी हम एक बिलियन और उसके बाद सेवन बिलियन का जो लोन हमने पास करवाया है उसके लिए हम अभी हमें और भी बहुत सारी झक मारनी है, मारे मारे फिरना है। तो डेफिनेटली अमेरिका हो या अमेरिकन प्रेसिडेंट हो, वो हमारे बॉस तो हो सकते हैं लेकिन वो हमारे फ्रेंड नहीं हो सकते। ये बात शायद हम लोगों को जो आम सिटीजन्स हैं उनकी समझ में नहीं आ रही, हमारे जो इंडियन दोस्त हैं शायद उनकी समझ में नहीं आ रही, इसीलिए वो इस तरह की बातें कर रहे हैं कि जी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने तो फ्रेंड लिखा, आपके प्राइम मिनिस्टर ने फ्रेंड नहीं लिखा। तो जी इसलिए नहीं लिखा क्योंकि हमारे फ्रेंड नहीं है। वैसे तो चाइना भी हमारा दोस्त नहीं है, लेकिन फिर भी हम कहते रहते हैं, और वैसे भी हमारी जबान कौन सी चाइनीज को समझ आती है, मैंने तो सुना है उन्हें इंग्लिश भी समझ नहीं आती, तो इस वजह से हम कुछ भी कहते हैं तो वो कह देते हैं नी हाओ नी हाओ नी हाओ, वो ऐसे करके निकल जाते हैं। तो इसलिए हमें, मेरा ख्याल है हम उन्हें कुछ भी बोल सकते हैं, कोई भी दावा कर सकते हैं, कोई भी क्लेम कर सकते हैं, लेकिन अमेरिका में तो नहीं कर सकते ना, उनको तो समझ आ ही जाएगी। इसी वजह से pakistan के प्राइम मिनिस्टर ने जो है डोनाल्ड ट्रंप साहब को फ्रेंड नहीं लिखा, और वैसे भी आ, वो हमारे फ्रेंड हैं भी नहीं। और जैसे कि आपने देखा है कि आ, मोदी जी के साथ उनकी बड़ी बनती है, चाहे मोदी जी अमेरिका जाएं डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे या डोनाल्ड ट्रंप Bharat आए, दोनों तरफ ही जो इवेंट होते हैं जिस तरीके से रिसीव किया जाता है, जिस तरह से इवेंट को किया जाता है और सेलिब्रेट किया जाता है, उसे देखकर तो साफ पता चलता है कि किस तरह की दोस्ती है या किस तरह का याराना है। लेकिन साथ साथ मोदी जी ये याद रखिएगा कि अमेरिका को ये चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं है कि Bharat बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने की कोशिश करे, Bharat अपनी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी रखे या Bharat जो है वो इस काबिल हो जाए कि वो आगे बढ़कर अमेरिका समेत हर एक को आंखें दिखा सके या ये कह सके कि जी मैं अपने शर्तों पे काम करूंगा। अगर ऐसा ना होता तो डेफिनेटली वो जो सैंक्शंस लगाने की बात की गई चाबहार पोर्ट के ऊपर भी और उसके अलावा रशियन ऑयल के ऊपर और कई दूसरी चीज़ों पे जो है वो अमेरिका की तरफ से Bharat को भी सैंक्शंस की धमकियां दी गई हैं। और अभी रिसेंटली जो 19 कंपनीज के ऊपर सैंक्शंस की बात की गई थी वो भी अमेरिका की तरफ से ही की गई थी। तो बहरहाल अगर कोई कंट्री टू कंट्री अगर किसी के रिलेशंस हैं और अगर आप ये समझ रहे हैं कि ये दोस्ती है, तो मैं ये बता दूं कि किसी की किसी से दोस्ती नहीं है। ना तो अमेरिका की Bharat से दोस्ती है, ना Bharat की अमेरिका से दोस्ती है, ना pakistan की चाइना से दोस्ती है, ना चाइना की pakistan से दोस्ती है और ना ही किसी और कंट्री की किसी और कंट्री से। ये सबके सब बिजनेस के साथ जुड़े हुए हैं, ये सबके सब अपने फायदे नुकसान के चलते जुड़े हुए हैं। और जिस वक्त किसी को किसी चीज़ में फायदा होता है, किसी वक्त किसी की ज़रूरत होती है, तो उस वक्त वो आपस में बैठते भी हैं और बात भी करते हैं और कई चीज़ों के ऊपर काम भी करते हैं।
और अगर किसी को किसी की ज़रूरत नहीं होती या कोई बिल्कुल ही इनरेलेवेंट हो जाता है, किसी काम का नहीं रहता है, पैसा नहीं होता है ख़ासतौर पे अगर किसी के पास, जैसे कि इस वक्त pakistan की हालत है, तो उस वक्त कोई भी दोस्त नहीं होता, सबके सब दुश्मन होते हैं या फिर सबके सब ऐसे होते हैं जो कि हमें ना तो दोस्तों में शुमार करते हैं ना दुश्मनों में शुमार करते हैं। वो कहते हैं जी हमें इनसे कोई लेना देना ही नहीं रखना है। तो इसलिए हमें ये चीज़ों को याद रखना होगा कि ये जो बार बार हमारे दोस्त जो यूट्यूब पर हैं या हमारे वो दोस्त जो मीडिया पर हैं, इवन पॉलिटिशियंस और ब्यूरोक्रेट्स और दुनिया के कहीं किसी भी कोने में बैठे हुए हिंदुस्तानी पाकिस्तानी जब ये बात करते हैं कि जी हमारी तो दोस्ती हो गई है, हम तो दोस्त बन गए, हम तो चाइना के साथ दोस्त बन गए, हम तो Bharat के साथ दोस्त बन गए, हम तो अमेरिका के साथ दोस्त बन गए, तो ये याद रखें कि ना तो pakistan और ना ही कोई दूसरी कंट्री आपस में कोई दोस्ती यारी का रिश्ता रखते हैं। वो दोस्ती यारी का नहीं, वो बिजनेस का रिश्ता होता है। जब तक बिजनेस चलेगा तब तक ऐसा ही होगा कि जान पहचान भी होगी, मिलना जुलना भी होगा, आना जाना भी होगा, बातचीत भी होगी और साथ साथ काम भी होगा। लेकिन जिस वक्त वो मतलब नहीं रहेगा या किसी और के साथ हो जाएगा या कोई दूसरा एक भी कोई अगर ऐसा हुआ जो कमजोर हुआ और ऐसा लगेगा कि जी ये तो हम लोगों में फिट ही नहीं बैठता, तो उस वक्त जो है ना किसी को दोस्ती याद रहेगी, ना यारी याद रहेगी, ना कुछ। उसकी बेस्ट एग्जांपल आपको अगर मैं दे पाऊं जो कि मुझे पत, अभी तक यानी समझ आई है, वैसे और, और दूसरे लोगों को हो सकता है मुझसे भी बेहतर जानते होंगे और डेफिनेटली जानते होंगे, लेकिन आ, मुझे जो लगता है जैसे ओआईसी की एग्जांपल आप ले लीजिए, ओआईसी की जो कंट्रीज हैं वो कभी आपस में एक दूसरे की मदद नहीं करते। इस्लामिक कंट्रीज ने जो ब्लॉक बनाया है ओआईसी का, उसमें जितनी पैसे वाली कंट्रीज हैं उन्होंने अपनी अलग ही दुनिया बसाई हुई है और जितनी गरीब कंट्रीज हैं वो बिल्कुल ही साइड पर है। वरना आप सोचें pakistan की बात ना भी करते हुए कई ऐसी कंट्रीज हैं, इस्लामिक कंट्रीज हैं जो जिनका जिनके पास जो है वो पैसा नहीं है या उतना बजट नहीं है, वो मुश्किलों में, लेकिन कौन सी कंट्री उठ के कहती है कि हाँ हम आते हैं, हम आपकी मदद करते हैं? ऐसा कभी नहीं होता। तो वो अपने आप में ही जो है वो कतर, कुवैत, सऊदी अरब, यूएई ये आपस में बैठे रहते हैं और बाकी जो इवन गल्फ कंट्रीज में भी जो गरीब कंट्रीज हैं उनको कोई मुंह नहीं लगाता। तो ये कहना कि नहीं जी हम तो रिलीजन की वजह से जुड़े हुए हैं, हम तो दोस्ती की वजह से जुड़े हुए हैं, हम तो यारी बहुत है हमारी, हम तो एक दूसरे के दोस्त हैं, नहीं, ये सब कुछ खेल है पैसे का। पैसा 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 पैसा। तो जी हाँ, ये सब खेल पैसे का है और इसके लिए हमें किसी से कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए, ना pakistan को ना ही किसी और कंट्री को। जब तक आप अपने आप को मजबूत नहीं करेंगे, आप अपने आप को इस काबिल नहीं बनाएंगे कि आप अपने खर्चे खुद उठा सकें, बल्कि अगर आपके यहाँ कोई आया है तो आप उसके उसके लिए भी कुछ कर सकें, तब तक दुनिया आपके साथ नहीं बैठती है। और अगर दुनिया हमारे साथ नहीं बैठ रही है और बार बार सिर्फ हमें इस्तेमाल किया जा रहा है, हमारी कभी कह देते हैं जी यहाँ से अफगानिस्तान पर अटैक करना है तो कभी ईरान पे नजर रखनी है तो कभी चाइना को मजा चखाना है, अगर या कभी Bharat को तंग करना है। अगर आप सिर्फ इन्हीं कामों के लिए रह गए तो फिर आपका यही हाल होगा जो इस वक्त हो रहा है कि अमेरिका आपको तरह तरह से इस्तेमाल करेगा, कभी चाइना इस्तेमाल करेगा।
बाकी अगर किसी को ये बातें बुरी लगती हैं तो कान में उंगलियां डाल लें और मत सुने, लेकिन इससे सच्चाई बदल नहीं जाएगी। बहरहाल यहाँ से हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo Kazmi जी का मजेदार और चुलबुला अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे Arzoo Kazmi जी ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में, बल्कि बात की प्रधानमंत्री मोदी और ट्रंप की दोस्ती के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं कि अब अमेरिका के नए प्रेसिडेंट होंगे डोनाल्ड ट्रंप, और ट्रंप के जीतने के बाद pakistan और बांग्लादेश जैसे जो कट्टर इस्लामिक देश हैं उनके तो पसीने छूटने शुरू हो गए हैं और उनकी रातों की नींद उड़ चुकी है। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट मजेदार और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.